गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं जस्टिस लोढ़ा रिफॉर्म चैनल से Rakesh Handa बोल रहा हूँ। तो थोड़ी सी आईसीए की इन्फॉर्मेशन अभी शुरू करी थी तो कुछ लोगों को ऑब्जेक्शन शुरू हो गया, तो मैं अभी थोड़े दिन के लिए चैप्टर क्लोज कर देता हूँ, क्योंकि आईसीए की information ICA members they don't want to listen के आईसीए कॉन्स्टिट्यूशन क्या है। तो मैं कोशिश कर रहा हूँ बताने की, बताना तो जो बोर्ड डायरेक्टर्स हैं उनको चाहिए, बट वो कह रहे हैं जी सारा कुछ वेबसाइट पे है तो पढ़ लो, तो सारे लोग पढ़ सकते हैं तो पढ़ लें। बट एक इन्फॉर्मेशन जो अभी तक ये आईसीए बोर्ड नहीं बता रहा उसकी बात कर लेते हैं। जो अलेवेंथ स्टेटस रिपोर्ट है, जो सीओए ने अलेवेंथ स्टेटस रिपोर्ट अक्टूबर 2019 में सुप्रीम कोर्ट को दी थी, उसमें उसने स्पेसिफिकली मेंशन किया है कि जो सर्विसेज और रेलवेज एंड इंडियन यूनिवर्सिटीज के जो तीन रिप्रेजेंटेटिव BCCI की एजीएम में बैठेंगे, they will not be government nominees. इसका डॉक्यूमेंट जो है वो भी मैं पोस्ट कर दूंगा ग्रुप्स में। तो उसमें उसने लिखा है कि ये जो फॉर्मर क्रिकेटर्स हैं वो अपनी रेलवेज में, सर्विसेज में, इंडियन यूनिवर्सिटीज में अपनी एसोसिएशंस बनाएं और उस एसोसिएशन में अपने इलेक्ट करें who will represent a cricketer in the AGM of BCCI. That means the three more cricketer will be in the BCCI AGM. Out of 38, तीन ये भी हो जाएंगे। तो I believe कि ये जो इशू है जो अभी तक किसी ने बोला ही नहीं है, क्योंकि मैंने तो ये पढ़ लिया था, बट मैंने कहा अगर आईसीए बन जाएगी तो आईसीए के बाद ये इशू शुरू हो जाएगा। But nobody knows in the, I think nobody knows. तो मेरे को लास्ट में ये, इसीलिए मैंने बोला कि अब ये भी इशू है एक बहुत बड़ा, क्योंकि एजीएम भी सितंबर में आने वाली है। तो we should form a bodies of services वाले अपनी कर सकते हैं, रेलवेज वाले जो फॉर्मर रेलवेज के प्लेयर हैं वो अपनी एक एसोसिएशन बनाएं, उसके डॉक्यूमेंट एक चार्टर्ड अकाउंटेंट से ले लें कि कैसे रजिस्टर करनी है body as per Lodha recommendation. उसमें जो BCCI का कॉन्स्टिट्यूशन वही डालेंगे और सिंपल बन जाएगी बॉडी। उसमें आप इलेक्ट करो who will represent railways in the BCCI AGM. It was specifically mentioned in the 11th status report कि they were not, nobody will be allowed outsider, मतलब जो भी रेलवेज का नॉमिनी नहीं आएगा, ये क्रिकेटर नॉमिनी आएगा। तो इसलिए हमें तीन क्रिकेटर्स और BCCI की एजीएम में आ सकते हैं, जैसे कि हमारे रॉजर बिन्नी हैं और अजहरुद्दीन है और तीन ये क्रिकेटर और आ जाएंगे, तो क्रिकेटर्स की स्ट्रेंथ BCCI में एज ए क्रिकेटर बढ़ जाती है कि क्रिकेट की बॉडी में क्रिकेटर्स की डिस्कशन होनी चाहिए, क्रिकेट की डिस्कशन होनी चाहिए। तो मैं आप सबको रिक्वेस्ट करता हूं, सर्विसेज वालों को भी, रेलवेज वालों को भी, और इंडियन यूनिवर्सिटी तो सारे ही खेले हुए हैं, उसमें भी एक बॉडी बने और उसमें जो जो भी इलेक्ट होगा उसको BCCI की रिप्रेजेंटेशन में जाना चाहिए, एजीएम में बैठना चाहिए, as per Supreme Court orders and as per direction by the COA. And it is in the 11th status report. I will post that document also. Thank you very much. This is for the information of all the ICA members and non-ICA members who has represented BC, uh, universities. क्यों जो एक भी मैच खेला है वो भी उस एसोसिएशन का मेंबर बन सकता है। रेलवेज में जो 10 मैच, उसमें ये कंडीशन नहीं है 10 मैच की, उसमें तो रेलवे से जो भी रणजी ट्रॉफी खेले हैं they can be member of that association. Services में भी जो फर्स्ट क्लास क्रिकेट खेला he can be member. Indian university में जो यूनिवर्सिटी खेला he can be member. So this open, it's a very open issue. So let's start this also. Thank you very much. This is for everybody's information.